हेलो गैज, वेलकम बैक टू मान न्यू वीडियो, आज की इस वीडियो में हम लोग अनार भरसेस पैट्रोल करने वाले हैं, यहाँ पे मेरा पास अनार है और यहाँ पे मेरा पास पैट्रोल है, और इन दोनों को जलाने के लिए यहाँ पे कुछ हम लोग टेक्निक का आने वाले हैं, जब अनार से यहाँ पे चिंगारी जब निकलेगा तो उपर निकलेगा और उपर यहाँ पे जब आएगा तो यहाँ पे हम लोग पैट्रोल रखे हुए रहेंगे, यहाँ पे कुछ हम लोग दिमाग लगा है, रसी में यहाँ पे सारा कुछ हम लोग पहले स सबसे पहले नुक्सान पहुंचाएगा उसके बाद जिसमें जो पैटरोल रखा हुआ है वहाँ पे काफी ज्यादा यहाँ आग लग जाएगा पेटरोल हम लोग अधा लिटर ले क्या है सारा का सारा हम लोग इसमें डाल देंगे काफी ज़्यादा धमाकेदार होने वाला है पैट्रोल और अनार के साथ तो वीडियो काफी इंट्रेस्टिंग होने वाला है काफी कमाल का ये वीडियो होने वाला है चलिए इस वीडियो को करते हैं जिस परकार से हम लोग अनार भरसेस यहां पर पैट्रोल करना चार रहे हैं उस परकार से सबसे पहले हमको जो है यह कटोरा में पैट्रोल को डाल देना होगा उसके बाद नीचे से हम लोग अनार जलाएंगे तो यहां पर कुछ हम इतना यहां पर पैट्रोल डाल दिये हैं अ आप यह जो अनार है उसको हम लोग यहां पर नीचे जलाएंगे अब इससे जो चिंगारी निकलेगा सबसे पहले इसको नश्ट करेगा मतलब की छेद करेगा उसके बाद जो पैट्रोल में हूँ आग लगेगा काफी ज्यादा यहां पर भ्यानक होने वाला है पूरा रेडिक हम लोग सिस्टमेटिक तरीका से कर लिए हैं अब चलिए जल्दी से हम लोग आग लगाते हैं और देखते हैं यहां पर कितना भ्यानक से यहां पर आग लगने वाला है चुकि डारेट हम लोग पैट्रोल में आग लगाने वाले हैं अनार के माधियम से तो चलिए आग लग प्रक्त湘 कई अ हैасी, आंसाते हैं चले का अप्रून का से कि लिए तो गाइज यहां पर आप लोग देख लिए होंगे कि किस परकार से यहां पर अनार बर्सेश पैट्रोल में आग लगा है जो हम लोग उपर पैट्रोल को रखे हुए थे उसमें सिर्फ थोड़ा ही सा जान सा प्लास्टिक कर था तो तुरंत यहां पर मदलब कि एक परकार से पर दिया पैट्रोल नीचे गिर गया और पूरी तरह से यहां पर आग लग चुका है अभी भी आग लग लग ही रहा है मेरा पस एक अनार और है और हम लोग कुछ अलग तरिका से यहां पर करने वाले देख सकते हैं यहां पर रश्टी भी लगाये होई थे तारा यहां पर इस बार हम लोग क्या किये हैं कि छोटा सा बोतल में यहां पर हम लोग पैट्रोल भर दिये हैं और अबर इसका जो हायट है वो काफी उच्चा तक हम लोग रख देए थे चुकि हम लोग को अंदाजा नहीं था जो यह अनार हो कितना उपर तक निकलेगा तो पूरा यहां तक यह जो आगे था तो अबर हम लोग क्या किये हैं कि थोड़ा सा इसको ऊपर कर दीए इसको जो खेट करने वे थोड़ा से टैम लग जाएगा इसको अब चलिए फिर से यहां पर अनार हम जलाते हैं उसके बाद देखते हैं कि अबर क्या होने वाला है क्योंकि उस टेम तो तुरंत आग लग गया था हम लोग को अंदाजन नहीं था अबर यहां पर थोड़ों से लेट में लोग की देर तक जिलेगा चलिए लगाते हैं अग प्लीज एक जिलेगा शबर में से यज की कि यहां पर हम लोग दूसरा बार आग लगाए थे अनार में पैट्रोल के साथ लेकिन यहां पर क्या हुआ थोड़ा से इसको हम लोग हैट में रख दिये थे तो इस टेंड क्या हुआ कि अनार है इसको यहां पर नुकसान पहुंचा ही नहीं पाए यहां पर थोड़ा सा यहा से गिरा नहीं तो यहां पर जिस परकार से आग लगना चाहिए उस परकार से नहीं लगा इसका जो पिछला आप लोग देखेंगे उसमें नॉर्मल प्लास्टिक वाला था डबा तो तुरंट वहां पर छेद कर दिया था इसलिए वहां पर आग लग गया लेकिन इसको यहां पर नुकसान नहीं पोँचा पया और हम लोग शिर्फ इस वीडियो बनाने के लिए दो ही अनार को ले के आये थे लेकिन लीकिन यहां पर जला नहीं पाया है यहां पर आप लोग वीडियो देख लियांगे कि अनार के साथ जब लोग पेट्रोल में आग लगाते तो किस प लिए जैसा कभी भी ट्रा मत किजिएगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए कमाल का नए वीडियो लेकर तब तक के लिए जाहिंद वंदे मातर हूं